हाय फ्रेंड्स, SARLA's KITCHEN में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक टिक्की की रेसिपी शेयर करती हूँ। ये टिक्की आप चाट के साथ या बिना चाट के भी आप चाय के साथ खा सकते हो या कोई चटनी के साथ भी खा सकते हो। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए यहाँ पे हम आज बनाएंगे बॉयल कॉर्न और बॉयल लाल वाली चौली आती है या रेड लोबिया बोलते हैं, उससे हम बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने वन फोर्थ कप जितना बॉयल कॉर्न लिया है और हाफ कप जितना मैंने रेड लोबिया लिया है, यानी रेड चौली। तो वो दोनों को मैंने बॉईल कर लिया था, थोड़ा सा नमक ऐड करके। आप देख सकते हो लोबिया अच्छे से बॉईल हो चुका है और ये कॉर्न भी अच्छे से बॉईल हो चुका है। तो फिर अभी आगे की प्रोसेस करते हैं। आगे की प्रोसेस में क्या करते हैं फ्रेंड्स कि एक मिक्सर जार लेते हैं। मिक्सर जार के अंदर यहाँ पे हम कॉर्न ऐड कर लेते हैं और लोबिया भी ऐड कर लेते हैं। वो दोनों ऐड करने के बाद हमें ढक्कन बंद करके बहुत ही बढ़िया एक पेस्ट बना लेनी है। तो देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से हम इसके अंदर ऐड करने के बाद ढक्कन बंद कर लेते हैं और मिक्सर में क्रश कर लेते हैं। अभी क्रश होकर रेडी हो गया है। अभी ओपन करके देख लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी पेस्ट बनकर तैयार हो गई है, एकदम हेल्दी। और ये हम दूसरे एक बाउल में शिफ्ट कर लेते हैं। और ये शिफ्ट कर लेने के बाद अभी इसके अंदर हमें मसाला करना है। मसाला थोड़ा यहाँ पे घर के रूटीन का ही मसाला करेंगे, ज़्यादा और कोई स्पाइसी नहीं, तो क्या बच्चे भी खा सके, बड़े भी खा सके और एसिडिटी भी ना हो, पचने में भी एकदम हल्का हो। तो यहाँ पे हम लेते हैं एक टेबलस्पून जितना अदरक और हरी मिर्च की पेस्ट लेते हैं। आप जितना तीखा खाते हो उतना ले सकते हो यहाँ पे। इसी के साथ यहाँ पे वन हाफ टी स्पून जितना यहाँ पे हल्दी पाउडर लेते हैं। हल्दी पाउडर ऐड करने के बाद स्वाद अनुसार नमक ऐड करते हैं और इसी के साथ हाफ टी स्पून जितना लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पे भी आप तीखा ज़्यादा खाते हो तो ज़्यादा ले सकते हो। एक टीस्पून जितना भुना हुआ धनिया पाउडर लेते हैं और इसी के साथ यहाँ पे थोड़ा चटपटा बनाने के लिए एक टीस्पून जितना यहाँ पे नींबू का रस लेते हैं। नींबू जूस इसके अंदर हम निचोड़ लेते हैं। और इसी के साथ यहाँ पे बाइंडिंग के लिए फ्रेंड्स यहाँ पे लेते हैं वन टेबल स्पून जितना राइस फ्लोर लेते हैं। आपके पास राइस फ्लोर नहीं है तो कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हो, और कॉर्नफ्लोर भी नहीं है तो फिर आप पोहे को भिगो के भी ले सकते हो। और इसी के साथ मैंने दो टेबल स्पून जितना हरा धनिया ऐड कर लिया है। वो ऐड कर लेने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद मेरे पास तीन कलर के कैप्सिकम है, तो मैं यहाँ पे रेड, ग्रीन और येलो तीन कैप्सिकम ले रही हूँ। आपके पास एक कलर का है, ग्रीन है तो ग्रीन यहाँ पे ले सकते हो।
ये सब अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और अच्छे से मिक्स हो जाए और एकदम आटा जैसा हमें बना लेना है। तो हाथों से हम थोड़ा सा इसको गूँथ लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छे से ये डो बन, डो जैसा बन जाएगा तो हमारी ये टिक्की बहुत बढ़िया बनेगी। हम पैटिस बना रहे हैं बहुत बढ़िया, तो पैटिस हम अच्छे से बना सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, एकदम स्मूथ हमारा ये बनकर तैयार हो गया है। तो अभी हम क्या करते हैं कि इसकी पैटिस बनाते हैं। आप चाहो तो कचौरी जैसा गोल राउंड लड्डू भी बना सकते हो, पैटिस भी बना सकते हो। ठीक है, तो अभी हम यहाँ पे पैटिस बना रहे हैं। हाथों को थोड़ा सा ऑयली करके हम पैटिस बना लेते हैं ऐसे राउंड शेप में, और ऐसे थोड़ा सा फ्लैट कर लेते हैं और साइड से गोल कर लेते हैं। देखिए ऐसे ही हम सब पैटिस बना लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, सब पैटिस बनकर हमारी तैयार हो गई है, आप देख सकते हो। और अब हम क्या करेंगे कि एक तवा लेते हैं, इसको सेलो फ्राई करते हैं, हम डीप फ्राई नहीं करते हैं। तो यहाँ पे हम सेलो फ्राई कर लेते हैं। तो तवे पे थोड़ा सा तेल लगा के हम पेटिस को सेलो फ्राई कर लेते हैं। एकदम लेस ऑयल में हम कर रहे हैं। यहाँ पे करीबन एक टीस्पून जितना भी तेल नहीं लगा है तो भी बहुत बढ़िया बन जाएगा यहाँ पे। और थोड़ी सी नीचे क्रिस्पी हो जाए, बाद में इसको टर्न करना है। देखिए फ्रेंड्स, अभी टर्न कर लेते हैं आराम से। देखिए एक साइड बहुत अच्छी सी क्रिस्पी बन गई है, इसको भी टर्न कर लेते हैं। और ऐसे ही हम सब पैटिस को हम सेलो फ्राई कर लेते हैं। एकदम कम ऑयल में, आप चाहो तो डीप फ्राई कर सकते हो, आप चाहो तो ज़्यादा ऑयल ले सकते हो, लेकिन हम ये पैटिस बनाएंगे तो इसके साथ चाट भी अच्छी लगती है। तो देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी हमारी ये पैटिस बनकर तैयार हो गई है, आप देख सकते हो। ऊपर से क्रिस्पी है और ये चाट के साथ भी अच्छी लगती है, चटनी के साथ, केचप के साथ, सबके साथ अच्छी लगती है। और आपको चाट बनानी है तो चाट भी बना सकते हो, जैसे कि इसके ऊपर मतलब कोई भी रगड़ा डाल दिया और सब चटनी, दही और धनिया, ये भी बहुत बढ़िया लगता है।
तो फ्रेंड्स, आज की ये मेरी हेल्दी पेटिस की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं बहुत ही जल्द नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक।